वेल गुद मॉनिंग अनिल जी आज का स्टॉब गया है एनार भी बेरिंग्स और आप देखिए कल भी हम अगर याद करें तो इवनिंग शो में आटो स्टॉक्स के ऊपर और और अटो इंसलेरी के ऊपर सवाल पुछा गया तो और मैंने बहुत सारे अटो इंसलेरी स्टॉक् मुझे लग कही उससे नीचे जाएगा और ये स्टॉक को मैंने 17 जून लास्ट यर भी दिया तर उस टैम पे मैंने 130 पे 30 के लेवल्स पे दिया था और आराम से 155 का टार्गेट अचीव के और 190 के लेवल से अब ये अच्छा का सा करेक्ट हुआ हुआ है तो बिल्कुल इस इस तरीकी की पेडिवरी इस तरीकी की कमपनी और आप दिया जो मार्केट लीडर है वह अच्छा का सा उपरफॉर्फॉर्ण की इसकी पी मुल्टिपल्स पे अज़ा वैलुशन दे तो बहुत सस्ती है और कमपनी ने अभी आरेट पे काफी खर्च किया है क्योंकि एवी मे इसको देखते हुए और एक्सपोर्ट्स भी कमपनी का ठिक थाग है बाइस पचीस तेईस चोविस परसंट के लगबग और अब मुझे लगता है कि फंडामेंटल्स प्रकेट देखें तो पंद्रा के पी मल्टिबल पे सस्ता स्टॉप और पंद्रा स्वला का रिटन अन क् प्रकेट देखें तो आचनो परसंट के हिसाब से कंपनी को भी कर रही है और मैं देख रहा था ओप्यम मार्जिंस तो वह भी 17-18 परसंट के लगबग मेंटेंड है मार्स 2022 में इछले क्वर्टर के मुकाबले बढ़े हैं और शेरोल्डिंग पैटेंट प्रेंट प्रेंट मैं इतने सारे जेम्स दियाओं बर इतना इंप्रेसिव मुझे नहीं लगा फिरिए पचास परसंट तो शेरोडिंग पैटेंट प्रमोटर्स किया है एफाई आई जो डियाई करीब साड़े 33 परसंट होल्ड रहे हैं अपनी में और उसमें भी एफाई इसमें नालंडा इं और उपर के लेवल्स के बाद अब मैं देखता हूं कि अच्छा का सा करेक्ट होने फे 150-170 का टार्गेट लगा कि स्टॉक को बिल्कुल लेना चाहिए ओके तो एन अर्बी बेरिंग्स यह वो स्टॉक जहां पर खिड़दारी करने के राए